Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम बात करेंगे अमेरिका की राजनीति के बारे में। देखिए क्या हुआ है कि वहां पर उनके इतिहास में पहली बार जो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स के स्पीकर हैं उनको रिमूव कर दिया गया है। जैसे कि मैं आपको बताता हूं, अगर आप भारत में देखोगे तो हमारा जो पार्लियामेंट है उसमें दो हाउसेज हैं, एक है आपका राज्यसभा और दूसरा है आपका लोकसभा। राज्यसभा के अंदर आपको पता है जो वाइस प्रेसिडेंट होते हैं वही चेयरमैन होते हैं, और जो लोकसभा में जो स्पीकर होते हैं जो भी, वो एक्चुअली लोकसभा के मेंबर्स में ही से ही चुने जाते हैं। जैसे अभी आपको पता है लोकसभा के स्पीकर हैं ओम बिरला जी, और वो रिप्रेजेंट करते हैं राजस्थान के अंदर जो कोटा है वहां के, और अल्टीमेटली वो बीजेपी की तरफ से, बीजेपी के पास मेजॉरिटी है लोकसभा में, और यहां पर फाइनली उस मेजॉरिटी से उनको स्पीकर चुन लिया गया था, पांच साल के लिए स्पीकर रहेंगे। लेकिन अमेरिका के अंदर जो पॉलिटिक्स है वो थोड़ी सी डिफरेंट है। आपको पता है वहां पर प्रेसिडेंशियल सिस्टम है। कहने का मतलब यह है कि जो प्रेसिडेंट होगा, जिस पार्टी से बिलोंग करेगा, जरूरी नहीं है कि उसी के पार्टी के जो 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 कोई पर्सन है वो भी वहां के हाउस का स्पीकर हो। जैसे कि अगर मैं आपको बताऊं तो जो बाइडन डेमोक्रेटिक पार्टी से बिलोंग करते हैं, डेमोक्रेट से बिलोंग करते हैं, और जो आपके मैकर्थी जो कि हाउस के स्पीकर थे अभी पिछले नौ महीने से, ये बेसिकली जो रिपब्लिकन पार्टी है, डोनाल्ड ट्रंप वाली पार्टी है, उससे बिलोंग करते थे। तो एग्जैक्टली यहां पर हुआ क्या, ये आप देख सकते हो, U S Republican speaker Kevin McCarthy ousted in historic vote. तो इसको हम डिटेल से समझेंगे, क्यों हटाया गया, क्या प्रॉब्लम आई, काफी कुछ जानने को आपको मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा, आप में से जितने भी लोग UPSC दो हज़ार चौबीस की प्रिपरेशन करते हैं, अगर आपको कोई भी बैच चाहिए किसी भी वैलिडिटी के साथ, यहां पर अठारह मंथ्स, तीस मंथ्स, बयालीस मंथ्स, वो आप ले सकते हैं। यहां पर इंग्लिश इंग्लिश और हिंदी कोई भी लैंग्वेजेस के हिसाब से। Just use the code Ankit live, ये कोड इस्तेमाल करने से आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा और आप एनरोल करा पाओगे। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं वो आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। जैसा कि मैं आपको कह रहा था कि वहां पर दो हाउसेज होते हैं अमेरिका के अंदर भी, जैसे भारत के अंदर राज्यसभा और लोकसभा, वैसे ही अमेरिका में आप देख सकते हो ये है आपका सेनेट, जिसको अपर हाउस कहा जाता है, राइट। और वैसे ये वाला जो आप देखोगे इसको कहा जाता है हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स, ठीक है। जो जैसे कि हमारे यहां लोकसभा होता है ना, वैसे ही वहां पर हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स होता है। अब देखिए भारत में तो क्या होता है कि लोकसभा का चुनाव होता है, जैसे अगले साल दो हज़ार चौबीस में लोकसभा का चुनाव होगा और उस लोकसभा के इस चुनाव में जिस जिस पार्टी को मेजॉरिटी मिलेगी वो यहां पर अपनी सरकार बनाएगा। लेकिन अमेरिका के अंदर क्या होता है कि वहां पर प्रेसिडेंशियल सिस्टम है, मतलब प्रेसिडेंट के लिए अलग चुनाव होता है और जो वहां की कांग्रेस है, वहां की जो पार्लियामेंट है यूएस की, उसके लिए अलग चुनाव होता है। जैसे कि भारत में तो लोकसभा पांच साल के लिए होती है, लेकिन वहां पर हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स आप देख सकते हो ये दो साल की होती है। जी हां, हर दो साल में अमेरिका के अंदर चुनाव होते हैं। एक तो प्रेसिडेंशियल इलेक्शन जब होता है तब उसी के साथ ही हो जाता है, और जैसे आपने एक मिड टर्म सुना होगा, अमेरिका में एक मिड टर्म होता है दो दो साल दो साल के बाद, तो यही आपको देखने को मिलेगा कि हर दो साल पर हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स का चुनाव होता है। और इस हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स में इंटरेस्टिंग चीज आपको देखने वाली मिलेगी कि इस समय जिसके पास मेजॉरिटी है वो है रिपब्लिकन पार्टी। जैसा कि आप देख सकते हो, रिपब्लिकन पार्टी कौन सी, वही जो डोनाल्ड ट्रंप वाली पार्टी है वो रिपब्लिकन पार्टी है। और इस समय कम सीट किसके पास है, डेमोक्रेटिक पार्टी के साथ है, जो जो बाइडन की पार्टी है। ऑल्दो आपको पता है कि सरकार जो बाइडन की, मतलब कि प्रेसिडेंट कौन है इस समय अमेरिका के, वो जो बाइडन है, वो डेमोक्रेटिक पार्टी से बिलोंग करते हैं। लेकिन यहीं पर प्रॉब्लम आ जाती है, भले ही आप प्रेसिडेंट हो लेकिन आपको पता ही है कि अगर कोई भी लॉ बनाना है, कोई भी बिल पास कराना है तो वो कांग्रेस से पास होना चाहिए, हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव से भी पास होना चाहिए। और हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स में आप देख पाओगे यहां पर दूसरे पार्टी की मेजॉरिटी है, रिपब्लिकन पार्टी की मेजॉरिटी है, इसीलिए काफी ज्यादा प्रॉब्लम्स होता रहता है। तो यहां पर मैं आपसे यह कह रहा था कि जो मैककार्थी है ना, जो इस हाउस के स्पीकर हैं, वो किस पार्टी से बिलोंग करते हैं? वो बिलोंग करते हैं रिपब्लिकन पार्टी से, क्योंकि रिपब्लिकन पार्टी के पास मेजॉरिटी है तो जाहिर सी बात है ना वो अपने ही लोगों को यहां पर स्पीकर बनाएंगे। लेकिन अचानक से यहां पर क्या हुआ है कि मैककार्थी को इस हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव से रिमूव कर दिया गया है। कुछ वैसा ही जैसे कि अगर मान लो मैं कहता हूं भारत के अंदर लोकसभा में जो ओम बिरला जी हैं, जो स्पीकर हैं, उनको जैसे रिमूव कर दिया जाए तो यहां पर तो क्या होगा, सरकार ही गिर जाएगी। लेकिन अमेरिका में आप देख सकते हो यहां पर एग्जैक्टली, अभी मैं आपको आगे बताऊंगा डिटेल में क्या हो रहा है क्या नहीं, लेकिन साथ ही साथ मैं आपको यह भी बता दूं जो मैककार्थी हैं ये बिलोंग करते हैं अमेरिका के अंदर, ये जो स्टेट आप देख रहे हो कैलिफोर्निया, इसको ये रिप्रेजेंट करते हैं मैककार्थी, और उन्हीं को यहां पर रिमूव किया गया है। इनफैक्ट मैं आपको यह भी बता देता हूं कि यहां पर कितने वोट से रिमूव किया गया है। आप देख सकते हो मैककार्थी के फेवर में दो सौ दस वोट पड़े थे और दो सौ सोलह वोट उनके खिलाफ पड़े थे। इसका मतलब क्या हुआ, यहां पर अगर आप देखोगे तो डेमोक्रेटिक पार्टी के पास दो सौ बारह वोट हैं और रिपब्लिकन के पास एक्चुअली दो सौ इक्कीस नहीं दो सौ बाईस आप कह सकते हो, ठीक है। तो यहां पर अगर सारे रिपब्लिकन लोग, ये जो मेंबर्स हैं, अगर वो मैककार्थी का सपोर्ट करते तो जाहिर सी बात है मैककार्थी को नहीं हटाया जा सकता था, लेकिन यहां पर हटाया गया। इसका मतलब साफ है कि उन्हीं के पार्टी के जो लोग हैं, रिपब्लिकन पार्टी के लोग हैं, वो स्पीकर के खिलाफ चले गए थे। और वो मैं आपको रीजन आगे बताऊंगा वो क्यों गए, क्या हुआ। लेकिन मैककार्थी ने यहां पर अभी के लिए कहा है he will not return to claim the position, वो वापस से स्पीकर के लिए यहां पर क्लेम नहीं करेंगे पोजीशन। और अभी के लिए मैं आपको बता दूं हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स का कोई स्पीकर नहीं है, क्योंकि मैककार्थी जो स्पीकर थे वो हटा दिए गए। टेंथ ऑफ अक्टूबर को यहां पर जो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स है वो वापस रिकन्वीन होगी, वहां की कांग्रेस रिकन्वीन होगी और तब हो सकता है डिसाइड किया जाए कि अगले स्पीकर कौन होने वाले हैं, लेकिन उसमें भी बहुत ज्यादा प्रॉब्लम आने वाली है। पहला अब यहां पर क्वेश्चन यह है कि मैककार्थी को क्यों हटाया गया, मतलब कि कैसे वो लूज कर गए। देखो एक्चुअली क्या है कि रिपब्लिकन पार्टी के ही एक लीडर हैं, एक मेंबर हैं जिनका नाम है मैट गेट्स। मैं आपको बताता हूं, ये बेसिकली फ्लोरिडा से बिलोंग करते हैं, फ्लोरिडा को रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये जो पर्सन है वो मैककार्थी के खिलाफ चले गए थे और उन्होंने कहा कि हम मैं मैककार्थी को स्पीकर नहीं रखना चाहता। और इसीलिए यहां पर रिपब्लिकन पार्टी के पास मेजॉरिटी होने के बावजूद यहां पर मै मैट गेट्स ने क्या किया कि डेमोक्रेट के साथ मिलकर, साथ ही साथ रिपब्लिकन पार्टी के कुछ मेंबर्स के साथ मिलकर मैककार्थी को यहां पर हटा दिया है। अब क्वेश्चन यह है कि आखिरकार रिपब्लिकन्स ने अपने ही स्पीकर के खिलाफ कैसे वो चले गए, कुछ लोग जो है वो अपने ही स्पीकर, अपने ही पार्टी के मेंबर के खिलाफ कैसे चले गए। देखो क्या है ना, अभी रिसेंटली आपने देखा होगा जो शटडाउन की बात कही जा रही थी, मैंने एक डिटेल में वीडियो बनाया है यूएस शटडाउन को लेकर क्या कहा जा रहा था। तो बेसिकली क्या है कि जैसे मैंने आपको बोला कि अगर प्रेसिडेंट को, यूएस प्रेसिडेंट को अगर कोई भी खर्चा करना है, जो भी चीजें होनी है देश के अंदर, तो उसके लिए बिल पास कराना होता है। और वो बिल कहां से पास होगा? दोनों हाउसेस से, सेनेट से और हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव से। लेकिन प्रॉब्लम क्या आ रहा था, हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स में मैंने आपको जैसे बताया कि यहां पर जो मेजॉरिटी है वो किसकी है? रिपब्लिकन पार्टी की है। तो रिपब्लिकन पार्टी यहां पर वो बिल को पास नहीं कर रही थी। वो ये कह रही थी बाइडन को कि आप खर्चा कम करिए, वो डेमोक्रेटिक पार्टी को ये कह रहे थे कि आप जो यूक्रेन को इतना सारा एड दे रहे हैं वो सब मत दीजिए। तो यहां पर मैककार्थी के खिलाफ आरोप ये लगाया गया है कि वो एक तरह से जो बाइडन के साथ हो गए हैं, मतलब कि वो हैं, बिलोंग तो करते हैं रिपब्लिकन पार्टी को, लेकिन क्योंकि वो जो बाइडन को एक तरह से धीरे धीरे सपोर्ट कर रहे हैं, ये बिल को उन्होंने पास करा दिया और जिसकी वजह से शटडाउन नहीं हुआ अमेरिका के अंदर, तो इसकी वजह से रिपब्लिकन पार्टी के कुछ लोग नाराज थे और वो मैककार्थी के खिलाफ चले गए। और इसीलिए फाइनली यहां पर क्या हुआ, मैककार्थी को स्पीकर के पद से हटा दिया गया। साथ ही साथ अगेन आप देख सकते हो यहां पर आरोप यही लगाया गया मैककार्थी पे कि आपने एक सीक्रेट डील किया है यूएस प्रेसिडेंट जो बाइडन के साथ, ताकि जो यूक्रेन है उसको एडिशनल फंडिंग दिलाई जा सके। वैसे मैं आपको एक चीज बता दूं कि अभी जो शटडाउन का मामला चल रहा था उसमें यहां पर टेम्पररी रिलीफ मिला है चौरासी डेज के लिए। टेम्पररी रिलीफ में क्या है, बेसिकली यहां पर जो यूक्रेन को एड दिया जाना था वो अभी के लिए अमेरिका नहीं दे पाएगा, क्योंकि कांग्रेस से वो बिल पास नहीं हो पाया और यूक्रेन का जो एड है, जो मदद है, वो अभी के लिए हटा दिया गया है। वो देखना होगा कि फाइनली यूक्रेन को पैसा मिल पाता है कि नहीं, लेकिन अभी के लिए तो वो टल गया है कुछ समय के लिए। इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं, मैककार्थी इसी साल जनवरी के महीने पर महीने में स्पीकर के के पद के लिए चुने गए थे और वो भी काफी बड़ा कॉम्प्रोमाइज था। देखिए अब प्रॉब्लम क्या हो जा रहा है ना कि जो रिपब्लिकन पार्टी मैंने आपको बताया यहां पर, जिनका मेजॉरिटी है हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स में, ये आप देख पा रहे हो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स में इनके पास मेजॉरिटी है, तो रिपब्लिकन पार्टी में सहमत होना कि वो किसको स्पीकर बनाना चाहते हैं उसी को लेकर काफी फाइट चल रही है। तो यहां पर जनवरी के महीने में जो मैककार्थी हैं उन्होंने रिपब्लिकन पार्टी के सभी मेंबर्स को काफी ज्यादा मनाया और कहा कि मैं स्पीकर बनना चाहता हूं और जो भी मुझे इसके लिए कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा वो मैं करने को तैयार हूं। इनफैक्ट एक कॉम्प्रोमाइज ये भी था कि कोई भी मेंबर अगर यहां पर मोशन लाना चाहता है स्पीकर को हटाने के लिए, वो कभी भी ला सकता है, मैं उसको रोकूंगा नहीं। और अल्टीमेटली हुआ यही कि यहां पर मैककार्थी के खिलाफ ही यहां पर एक मोशन लाया गया और उन्हीं को यहां पर इस पद से हटा दिया गया। लेकिन इसके साथ साथ अब आपके मन में एक और क्वेश्चन आएगा कि अगर मान लो उनकी खुद की पार्टी रिपब्लिकन पार्टी के कुछ लोग उनका साथ नहीं दे रहे थे, तो क्या डेमोक्रेट जो पार्टी है, जो बाइडन की पार्टी है, क्या वो मैककार्थी को सपोर्ट नहीं कर सकती थी? क्योंकि आरोप तो मैककार्थी पर यही लगा है कि वो डेमोक्रेटिक पार्टी के साथ मिल गए हैं, वो सीक्रेट डील कर रहे हैं जो बाइडन के साथ। तो मैं आपको बता दूं, डेमोक्रेटिक पार्टी ने भी एक तरह से धोखा दे दिया मैककार्थी को, और यहां पर उन्होंने खुद आरोप यह लगा दिया कि आप डोनाल्ड ट्रंप के बहुत नजदीक हो, यहां पर आप जो बाइडन के बेटे हैं हंटर बाइडन, उनके खिलाफ आप यहां पर केसेस चला रहे हैं, कई चीजें कर रहे हैं। तो इसकी वजह से क्या है कि यहां पर जो डेमो डेमोक्रेट्स हैं, जो डेमोक्रेट्स पार्टी है अमेरिका के अंदर, वो वो भी यहां पर मैककार्थी को सपोर्ट नहीं की और उनके खुद के पार्टी के लोग जो है कुछ लोग सपोर्ट नहीं किए। अब आगे क्या होगा, आ, देखो अभी के लिए क्या किया गया है, टेम्पररी बेसिस पर जो पैट्रिक टी मैक हेनरी हैं जो कि नॉर्थ कैरोलिना को रिप्रेजेंट करते हैं, उनको अभी के लिए यहां पर हाउस का स्पीकर नियुक्त किया गया है, लेकिन वो परमानेंट नहीं है। अब होगा क्या कि यहां पर जिसको भी यहां पर स्पीकर बनना है उसको कम से कम दो सौ अट्ठारह वोट चाहिए हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स में, तभी वो वहां पर बन पाएगा। और वो कौन कौन से पार्टी से बिलोंग करेगा, जाहिर सी बात है रिपब्लिकन पार्टी से ही होगा, क्योंकि बाइडन वाली जो पार्टी है डेमोक्रेटिक पार्टी, उनके पास यहां पर माइनॉरिटी है, वो माइनॉरिटी में है और रिपब्लिकन पार्टी से ही कोई ना कोई होगा। लेकिन वो कब तक होगा, क्या होगा, तो वहां की जो राजनीति है एक अलग लेवल पर चल रही है। बट I hope कि इस वीडियो के माध्यम से जो एक व्यू है, जो एक आपको समझ आनी चाहिए अमेरिका की पॉलिटिक्स को लेकर, वो थोड़ा बहुत समझ में आया होगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो who administers the oath of affirmation of the speaker of Lok Sabha? जो हमारे देश में लोकसभा के स्पीकर होते हैं उनको ओथ कौन एडमिनिस्टर करता है, इन चारों में से आपको बताना है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूं। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, UPSC की अगर आप तैयारी कर रहे हो, just use the code Ankit live to get maximum discount. And I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।